Hello guys, welcome back to Gaadi's World. मैं हूं आपका होस्ट अभिषेक वर्मा और आज की वीडियो में आप जानने वाले हो मिनी कूपर एसई के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। आप लोग नहीं करते हो यार, दिल से बड़ा बुरा लगता है यार, सही में दिल से बड़ा बुरा लगता है। वैसे तो मिनी कूपर एसई एक छोटी हैचबैक है, लेकिन आप लोगों को डायमेंशन भी जान लेने चाहिए, कहीं आपके एग्जाम में ना आ जाए। खैर, लेंथ है 3845 mm की, विड्थ है 1727 mm की और हाइट है 1432 mm की। गाइस, क्या आप लोगों को पता है मिनी कंपनी को BMW ओन करती है और तो और BMW India मार्केट में दूसरी इलेक्ट्रिक कार के लिए प्रिपेयर हो चुकी है। पिछले साल दिसंबर में BMW ने BMW iX को लॉन्च किया था, जो कि एक इलेक्ट्रिक कार है। अब उसके बाद BMW group Mini Cooper SE को लॉन्च करने जा रही है। हालांकि मिनी कूपर एसई की प्री बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है, जिसके पहले लॉट में 30 कार्स ऑलरेडी बुक हो चुकी है। भैया ये गाड़ी इतनी ज़बरदस्त है कि हर कोई खरीदना चाहेगा ना इसको। वैसे ये गाड़ी 24 फरवरी 2022 को इंडिया मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। अरे भैया, हमको भी ड्राइव करने का मन है इस गाड़ी को।
तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ?
मिनी कूपर एसई को 2019 में अनवील किया था कंपनी ने। ये गाड़ी मिनी की 3 डोर्स वाली हैचबैक होगी। हालांकि कूपर एसई लगभग सेम दिखती है पिछले वेरिएंट मिनी आइस से, लेकिन mini Cooper SE EV petrol variant से 145 केजी भारी है। अरे भैया, एक्सटीरियर में क्या क्या है इसके? गोचू, वैसे तो मोस्टली ईवी कार्स की तरह मिनी कूपर एसई के ग्रिल को स्मूथ पैनल से रिप्लेस किया है कंपनी ने और इसमें ई बैजिंग के साथ क्रोम एसेंट दिखता है। और तो और इस हैचबैक में आपको नए एरो ऑप्टिमाइज व्हील मिलते हैं। आउटर और इनर ग्रिल में नियॉन येलो एसेंट भी मिलता है। ये भैया, हमें ये गाड़ी गिफ्ट कर दो ना।
मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले।
इसके टायर प्रोफाइल की बात करें तो वैसे तो इसके टायर को एरो ऑप्टिमाइज बनाया गया है, लेकिन मिनी कूपर एसई में गुडईयर कंपनी के 16 इंचेस के टायर मिल जाएंगे। इसमें आपको 211 लीटर का बूट स्पेस भी मिलता है। ये भैया, मिनी कूपर एसई के कुछ फीचर्स भी बताइए ना। वैसे तो कंपनी ने अभी इसके फीचर्स को डिस्क्लोज नहीं किया है, लेकिन ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मिनी आइस से मिलते जुलते फीचर्स हो सकते हैं मिनी कूपर एसई में। हालांकि कूपर एसई में 8.8 इंच का infotainment सिस्टम मिलेगा, नपा लेदर अपहोल्स्ट्री होगा और फुली डिजिटल क्लस्टर होगा। वैसे फीचर्स और भी काफ़ी कुछ हो गए इसमें आपको। चलो गाइस, अब बताता हूँ आपको मिनी कूपर एसई के इंजन और ट्रांसमिशन के बारे में। इसमें आपको 32.6 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी होगी और तो और WLTP से सर्टिफाइड है कूपर एसई, जो पर फ्यूल चार्ज पे 233 किलोमीटर तक की रेंज कवर कर लेगी। ये भैया, ये WLTP क्या होता है? डब्ल्यू एल टी पी की फुल फॉर्म है world wide harmonised light vehicle test procedure. घोचू, इसके बारे में तो तेरे को मैं पर्सनली बता दूंगा, लेकिन गाइस अगर आप लोग डब्ल्यू एल टी पी के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दे, बहुत बढ़िया तरीके से समझाऊंगा मैं आपको इसके बारे में। कूपर एसई की बैटरी पैक को एक इलेक्ट्रिक मोटर से कनेक्ट किया गया है जो कि 182 एचपी का पावर और 270 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। अरे भैया इलेक्ट्रिक गाड़ी है ये तो, बड़ा झमेला है इसको चार्ज करने में। अरे नहीं गोचू, ऐसा नहीं है। कूपर एसई में दो चार्जिंग ऑप्शन मिलते हैं। एक है 11 किलोवाट का चार्जर जिसका यूज़ करके आप कूपर एसई को ढाई घंटे में 0 से 80% तक चार्ज कर सकते हैं, और वही दूसरा ऑप्शन है 50 किलोवाट का डीसी चार्जर जिसका यूज़ करके आप इसको 0 से 80% मात्र 35 मिनट में चार्ज कर सकते हैं। और इसकी टॉप स्पीड बताऊं तो 0 से 100 की स्पीड सिर्फ 7 सेकंड में टच कर लेती है और इसकी टॉप स्पीड 150 किलोमीटर पर आवर की है। गाइस वैसे कूपर एसई इंडिया मार्केट की पहली सस्ती लग्जरी इलेक्ट्रिक व्हीकल होगी। ई भैया इसका प्राइस क्या है? घोचू इसका प्राइस 50 से 55 लाख के आसपास होगा। तो भैया ये इंडिया की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक गाड़ी कैसे हुई?
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
मेरे को मालूम था इस तरह का घटिया सवाल तू ही पूछ सकता है। इलेक्ट्रिक गाड़ी तो 10-12 लाख में भी आ जाती है, लेकिन ये नॉर्मल इलेक्ट्रिक गाड़ी नहीं है, ये लग्जरी इलेक्ट्रिक गाड़ी है। इसके राइवल्स हो गए Mercedes Benz E Q C, Audi e tron, Jaguar I Pace, B M W I X और upcoming Volvo X C forty recharge. और ये इंडिया मार्केट में आपको कुछ पांच अट्रैक्टिव कलर्स में लॉन्च होगी: moonwalk grey, white British racing green, white silver metallic और मिडनाइट ब्लैक। ये भैया काफ़ी अच्छे कलर्स ऑप्शंस है इसमें, दिल खुश हो गया भैया। ठीक है गाइस, वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दे। Thank you guys for watching it.